एवरीबॉडी, Gadit Mantra में आपका स्वागत है। जैसा कि आपको पता है SSC CGL 2023 के टीयर वन की एग्जाम ऑनगोइंग है। आज मेरा एग्जाम था सेकंड शिफ्ट में, यानी कि 17 जुलाई सेकंड शिफ्ट में। तो मैं अपने एग्जाम का रिव्यू करने वाला हूँ, साथ ही साथ कैसा पेपर रहा और यदि आपका एग्जाम आगे होने वाला है तो आपको कौन सी सावधानियाँ बरतनी है, ठीक है, वो आपको ध्यान रखना है। जैसा कि आपको पता है कि टीयर वन जो है क्वालिफाइंग नेचर का है, इसके मार्क्स नहीं जुड़ रहे, लेकिन क्वालिफाई तो होना ज़रूरी है ना। अब देखो, सबसे बड़ी बात है ना कि इस बार वैकेंसी कम है और कैंडिडेट दस गुना बुलाए जाएंगे, ठीक है, यानी कि साढ़े सात हज़ार वैकेंसी टेंटेटिव आपकी आई हैं और आपको जो क्वालिफाई जो कैंडिडेट होंगे वो करीब पचहत्तर हज़ार के आसपास होंगे। अब देखो 2022 की तुलना बिल्कुल मत करें क्योंकि उसमें वैकेंसी बहुत ज़्यादा थी और कैंडिडेट बहुत ज़्यादा क्वालिफाई हुए थे, ठीक। लेकिन आप 2021 की वैकेंसी, बाई बीस की वैकेंसी जो पहले आती थी उनको देख सकते हैं, लेकिन उसमें दस गुना कोई प्रोसेस नहीं था। मतलब यदि सात साढ़े सात हज़ार वैकेंसी थी तो भी लगभग लगभग एक लाख के आसपास कैंडिडेट क्वालिफाई हुआ करते थे। तो वैसे ही अभी इस बार क्या होगा ना, तो ये दस गुना ये क्वालिफाई करते हैं तो पचहत्तर हज़ार अकेले होंगे। तो मान के चलिए कट ऑफ जो आपकी रहेगी वो दो हज़ार बीस इक्कीस के आसपास की रहेगी, हो सकता है थोड़ी सी हायर लेवल पे चली जाए, ठीक, थोड़ी सी लिटिल बिट, ठीक, क्योंकि पचहत्तर हज़ार अस्सी हज़ार के आसपास कैंडिडेट ये क्वालिफाई करेंगे। अब बात करते हैं मैथ रीजनिंग की। तो भैया मैथ रीजनिंग का जो पेपर आ रहा है वो आप मान के चलिए दो हज़ार बीस, सॉरी, दो हज़ार बाईस वाले के लेवल पे ही आ रहा है, कठिन बिल्कुल भी नहीं है। हाँ, रीजनिंग में और मैथ में दो तीन क्वेश्चन आपको ऐसे मिलेंगे, हो सकता है आपको वहाँ पर जूझना पड़े। तो आप काम करेंगे, बीस क्वेश्चन तो आपके ईजिली हो जाएंगे, मतलब ज़्यादा आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। जो क्वेश्चन आपके छूट जाएँ तो एक बार में ना दोबारा छोड़ को छोड़ दें और वापस जब आपके पास टाइम मिले तो रिटर्न आकर उसको फिर से सॉल्व कर लें, ठीक है। तो ये मैथ रीजनिंग के लिए कुछ भी नया आपको करने की जरूरत है। हाँ, थोड़े से फार्मूले वगैरह देख लें। मेरे तो, मेरे जो शिफ्ट में था उसमें दो तीन क्वेश्चन ट्रिग्नोमेट्री के थे और कैलकुलेशन का कोई विशेष क्वेश्चन नहीं था और आसान क्वेश्चन थे। हाँ, एक आधे क्वेश्चन देखो हर शिफ्ट में आ रहे हैं जो आपको थोड़ा सा फंसाएंगे। अब जैसे एक क्वेश्चन दिया था उसमें रेडियस भी अजीबोगरीब थी, मतलब काफ़ी पॉइंट में दी थी और आ, क्या नाम है उसका वॉल्यूम निकालना था और हाइट भी पॉइंट में ही दी थी, तो पॉइंट की वैल्यू आपको निकालना थोड़ा कैलकुलेशन अच्छा था, ठीक है। तो ये मैथ रीजनिंग के मैंने प्रोसेस बता दिया। एक दो क्वेश्चन आपको रीजनिंग में थोड़ा सा परेशान करेंगे, ठीक है, कि मतलब दो सेट उन्होंने पकड़ा दिए, तीसरा आपको एलिमिनेट करके बताना है, तो थोड़ा सा दिक्कत कर रहे थे। मैथ रीजनिंग मैंने बता दिया। रही बात इंग्लिश की, तो इंग्लिश में बिल्कुल पुरानी वोकैब्स रिपीट हो रही हैं। ईडीएम से एक मेरे में नया था और दूसरा वाला तो पड़ा हुआ था, एक थोड़ा सा नया था, वो थोड़ा सा दिक्कत कर रहा था लेकिन आखिरी में हो गया था, ठीक है। क्लोज टेस्ट बहुत लेंदी नहीं था, छोटा सा क्लोज टेस्ट आ रहा है, आप पढ़ेंगे आसानी से हो जाएगा, ठीक। और पी क्यू आर एस में भी दो क्वेश्चन थे, तो दो में एक थोड़ा सा लेंदी था, एक छोटा सा, दोनों आराम से आप करेंगे टाइम मैनेजमेंट करके तो हो जाएगा।
अब बात रही जीएस की, तो जीएस की कहानी बिल्कुल अजीबो गरीब है। जैसा कि आपको पता है कि जीएस में देखो आ, ये मान के चलिए कि जियोग्राफी से एक भी क्वेश्चन नहीं था, साइंस के ज़्यादातर क्वेश्चन थे, करंट अफेयर के क्वेश्चन थे और साथ ही साथ डांस के एक दो क्वेश्चन थे। और इंस्ट्रूमेंट जो है इनको आप ज़रूर तैयार कर जाएँ, डांस तैयार करके जाएँ। और अभी जो अवार्ड, मतलब ये समझो एसएससी दो तीन साल से अवार्ड के पीछे पड़ी हुई है, इंस्ट्रूमेंटल वाले और ये डांस वगैरह, इनको इनमें किसको अवार्ड मिला था, और डांस के तो पीछे ही बिल्कुल पड़ के रह गए, तो इनको आप बिल्कुल प्रिपेयर करके जाएँ, ठीक है। और पॉलिटी के भी एक दो क्वेश्चन थे, यानी कि ओवरऑल देखा जाए तो क्वेश्चन 25 में से 10 से 12 तो आप अटैम्प्ट कर ही पाएंगे, कोई दिक्कत नहीं होगी विशेष। हाँ, दूसरी बात सराउंडिंग कंट्रीज जो आपकी हैं उनको थोड़ा सा पढ़ के जरा इनके बारे में हल्का फुल्का, मतलब छोटा छोटा जो विशेष नॉलेज, मतलब जो आ, जिसके बारे में आपको थोड़ा बहुत तो आइडिया होना चाहिए, क्योंकि ये आ, अपने सराउंडिंग कंट्री के बारे में भी यहाँ पर क्वेश्चन पूछ सकते हैं। मेरे भी शिफ्ट में क्वेश्चन था, बस क्वेश्चन मैं रिवील नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। तो आपको पता भी चल जाए, चल गया होगा, किसी ने किसी ने बताया होगा। अब मेरी सलाह क्या है कि यदि आपका आगे एग्जाम होने वाला है तो आप जो है पेपर देते समय बिल्कुल भड़बड़ाएँ नहीं, जो क्वेश्चन आपको आते जाएँ आराम से करते चले जाएँ, वापस आएँ फिर से उनको अटैम्प्ट करें, जल्दबाजी बिल्कुल ना करें, उल्टा सीधा क्वेश्चन अटैम्प्ट ना करें। हाँ, हो सके तो जीएस में सावधानी रखें, अपने आप को कंट्रोल करके रखें, यानी कि लगाते चले गए, लगाएंगे ज़्यादा तो गलतियाँ ज़्यादा होंगी, ठीक। तो आप पेपर आसानी से कर सकते हैं, क्वालिफाई कर सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। और आपको पता है कि जैसे ही आप पेपर देंगे तो आपको आइडिया तो लग जाता है कितना लगभग स्कोर होगा। तो 2020-21 के टीयर वन के स्कोर को आप देखें, उससे पाँच नंबर और ऐड कर दें पाँच नंबर के आसपास, ठीक। उस रेंज में यदि आपके रॉ रॉ स्कोर आ रहे हैं, क्योंकि नॉर्मलाइजेशन में बढ़ेंगे बढ़ेंगे, तो आप तुरंत मेंस की तैयारी शुरू कर दें, क्योंकि मेंस का आपका जो है अक्टूबर में होने के बिल्कुल बिल्कुल चांसेस हैं, आपको टाइम मिलेगा नहीं, ठीक। आंसर की की बात की जाए तो आंसर की भी आपकी देखो सत्ताईस जुलाई को एंड हो रहा है एग्जाम, तो यानी कि सत्ताईस इकतीस यानी कि दो तीन जुलाई सॉरी अगस्त के आसपास आपकी आंसर की भी आ जाएगी। फिर जैसा आपको लगता है कि आंसर की के बाद तैयारी करेंगे तो ये दस पंद्रह दिन आपके बर्बाद हो जाएंगे, तो उससे बढ़ जाएगी, अभी शुरू कर दें, ठीक। तो मेरे हिसाब से पूरा रिव्यू मैंने अपने पेपर का बता दिया है। वीडियो यदि आपको अच्छा लगे तो लाइक कर दें, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट कर दें। Thanks for your time.